महाराष्ट के पालगर में जैपुर मुमे एक्स्पिस ट्रेन में एक आरपी एफ कॉंस्टेबल ने अपने सीनियर एस आई पर अंदादून गोली बारी कर दी इस घटना में एस आई और तीन अनी आत्रियों की गोली लगने से मौत हो गई चेतन नाम की कॉंस्टेबल ने फाइरिंग की जिसे मीरा रोट से पुलिस ने गरफतार कर लिया है रपी एफ जवान द्वारा फाइरिंग करने की वज़ा भी पता नहीं चल सकी है मामले की जान चल रही है गटना सुमबाट सुबह करीब पांच बज़े की करीब को गटी टेन के बी फाइफ कोच में ये फाइरिंग होई फाइरिंग में चार लोगों को गोली लगने से मौत हो गई हाला कि फारिंग होने की वज़ा का भी पता नहीं चल सका है लेकिन बताया जा रहा है कि आरपीफ कॉंस्टेबल और उसके सीनियर A.S.I. में किसी बात को लेकर तनातनी और कहा सुनी हो गई थी जिसके बात कॉंस्टेबल ने गुस्टे में आग बबूला होकोर ताबातोर फारिंग कर दी फारिंग पालगर मुंबई के बीच दहीसर इलाके में ट्रेन में हुई आरपीफ कॉंस्टेबल चेतन को मांसिक तनाव में बताया जा रहा है इसके साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद